नमस्कार, चलिए सुनते हैं जापानी लोक कथा तोजो और पहाड़ की भूतनी, जिसका हिंदी अनुवाद किया है प्रभा पांडे ने। उत्तरी जापान के एक द्वीप के पहाड़ी गांव में तोजो नाम का एक बूढ़ा रहता था। उसके पास एक बढ़िया गाय थी। वह गाय पर लोगों का सामान ढोकर शहर लाता और ले जाता था। इससे उसका गुजारा चलता था। एक दिन उसने गांव में बहुत सारी ताजी मछलियां खरीदी और शहर में बेचने को चल पड़ा। आज तो मैं बहुत पैसे कमाऊंगा, सोचते सोचते वह सीटी बजाते गाते खुशी खुशी चला जा रहा था। पहाड़ी ढलुआ सड़क पर चढ़ते चढ़ते अंधेरा होने लगा। तो जो अकेली सुनसान जगह पर था। उसने शहर पहुंचने के लिए जल्दी जल्दी कदम बढ़ाए। वह गाय को तेज चलाने के लिए सू शू शू बोलकर हाँकने लगा, मगर गाय इधर उधर घास खाती, जुगाली करती और धीरे धीरे चलती रही। एकाएक पहाड़ों की ओर से तेज भड़बड़ाती आंधी जैसी जोर की हवा आने लगी। पीछे से कोई चिल्लाया, मछली की गंध, मछली की गंध आ रही है। तो जो जब मुड़कर पीछे देखा तो बोला, हाय हाय सत्यानाश। वह थर थर कांपते हुए चिल्लाया। एक बहुत लंबी चौड़ी भयंकर पहाड़ी भूतनी खड़ी थी। उसका मुंह खुला था, कान से कान तक तना हुआ मुंह था, सिर से दो सींग निकले थे, आंखों से लाल लाल चिंगारियां निकल रही थी। उसके काले काले लंबे बाल हवा से इधर उधर लहरा रहे थे। बेचारा तो जो डर के मारे बेहोश होने लगा। अरे अभागे बूढ़े, मुझे एक मछली दे, अभी एकदम दे। भूतनी चीखी, नहीं तो मैं तुझे ही खा जाऊंगी। डर के मारे तो जो पसीना पसीना हो गया। कांपते कांपते उसने गाय पर रखी बोरी में से एक मछली निकालकर भूतनी की ओर फेंक दी। फिर शू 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 करते गाय को जल्दी जल्दी हाँकने लगा। भूतनी ने एक ही सांस में पूरी मछली निगल गई। ए मूर्ख बूढ़े, वो चिल्लाई, एक मछली और दे, नहीं तो मैं अभी तुझे खा जाऊंगी। भयभीत तोजो ने एक मछली और निकाली, कांपते कांपते भूतनी की ओर फेंक दिया। गाय को शूशू करते तेज तेज हाँकने लगा। भूतनी फिर गप से पूरी मछली निगल कर चीखी, वाह वाह, बहुत ताजी, बहुत स्वादिष्ट। जोर की डकार लेकर फिर गरजी, ए बेवकूफ बूढ़े, जल्दी एक मछली और दे, नहीं तो तुझे खा जाऊंगी। भूतनी ने गुस्से से धमकी दी।
बेचारे भयभीत तोजो ने एक मछली और निकालकर भूतनी की ओर फेंक दी। ऐसा करते करते भयंकर दुष्ट भूतनी ने तोजो की सारी मछलियां खा डाली। ओ अभागे, ओ बुद्धू, भूतनी फिर चिल्लाई, अरे एक मछली और दे, जल्दी दे, नहीं तो मैं तुझे खा जाऊंगी। बेचारा बूढ़ा डर से कांपते हुए बिलक बिलक कर रोने लगा। मेरे पास अब कोई मछली नहीं बची, सब तो खा चुकी हो, वह सिसक सिसक कर बोला। फिर अपनी गाय दे, नहीं तो मैं तुझे खा जाऊंगी, भूतनी गरजी। तोजो ने सोचा, अगर ये मेरी गाय को भी खा जाएगी तो मैं अपनी रोजी रोटी कैसे कमाऊंगा। कुछ हिम्मत बांध कर वह बोला, नहीं नहीं, मैं अपनी गाय तुम्हें नहीं दूंगा। गुस्से से नाक भौं चढ़ाकर भूतनी चिल्लाई, अच्छा अच्छा, तो मैं तुझे खा जाऊंगी। ओहो ओहो, तोजो चीखा और थर थर कांपते हाथ में पकड़ी हुई गाय की रस्सी फेंक कर सिर पर पैर रखकर अपनी जान बचाने के लिए हवा की तरह भागा। गिरते पड़ते भागते कूदते वह बस दौड़ ही गया। एकाएक उसे पहाड़ी के नीचे एक छोटा सा घर दिखाई दिया। हे भगवान, मुझे बचाओ, सहायता करो। वहां पहुंचकर उसने दरवाजा खटखटाया। मुझे केवल एक रात यहाँ बिताने दो, वो चिल्लाया, मगर कोई जवाब न मिला। तोजो ने अंदर घुसकर देखा तो वहां कोई न था। फिर उसने देखा कि चूल्हे में बहुत सारी जलाने की लकड़ियां पड़ी हैं और चूल्हे के ऊपर एक बहुत ही बड़ी भारी केतली भी रखी है। यहाँ जरूर कोई रहता है, बूढ़े तोजो ने सोचा। इतने ही में उसे किसी के घर आने की जोर जोर की धम धम सी आवाज सुनाई पड़ी। ओई ई, वाह वाह, मैंने कैसे बढ़िया दावत खाई, कोई जोर जोर से बड़बड़ाया। ढेर सारी ताजी मछली और वो मोटी गाय, मजा आ गया, वाह वाह वाह। बूढ़ा भाग गया, जल्दी ही उसे भी पकड़कर खा जाऊंगी। धम धम धम, आवाज और भी नजदीक नजदीक आती सुनाई पड़ी। अब तो मारे डर के तोजो के पसीने छूटने लगे, उसके रोंगटे खड़े हो गए। हाय सत्यानाश, ये तो पहाड़ की भूतनी का घर है, वो चिल्लाया। अब तो वह मुझे भी खा जाएगी, कहाँ छिपूं, कहाँ भागूं, वह बड़बड़ाया। इधर उधर चारों ओर पागलों की तरह वह छुपने की जगह खोजने लगा, मगर कहीं भी कोई जगह दिखाई नहीं दी। वह हड़बड़ाहट में जल्दी जल्दी लकड़ी के ऊंचे खंभे को पकड़कर ऊपर ऊपर चढ़ गया। बांस फूस से बनी छत की बल्लियों के बीच थोड़ी सी जगह में वह सिकुड़कर छुप गया। हा हा हा, अंदर आकर भूतनी ठहाका मारकर हंसी। अब तो मैं एक और दावत खाऊंगी, अपने लिए चावल के केक बनाऊंगी। हा हा हा, क्या मजा आएगा। भूतनी ने चावल के केक बनाए और तवे पर सेकने को रख दिए। फिर चूल्हे के पास आराम से लेट गए।
गई। धीरे धीरे उसकी आंख बंद हो गई और वह खर्राटे लेने लगी। जैसे जैसे चावल के केक छुनछुना छुनछुना कर पकने व फूलने लगे, उनकी उम्दा सौंधी सौंधी खुशबू पूरे कमरे में फैलने लगी। कुछ ही देर में खुशबू ऊपर तक पहुंच गई, जहां तोजो छत के नीचे बल्लियों के बीच सिकुड़ा छुपा बैठा था। उनकी बढ़िया खुशबू सूंघते सूंघते बूढ़े तोजो की लार टपकने लगी। उसे बहुत भूख लग आई। उसने यह भी देखा कि भूतनी गहरी नींद में सोई हुई है। तोजो ने धीरे से बांस फूस की छत से एक पतली लंबी बांस की डंडी तोड़ी, फिर उसे आहिस्ता से नीचे कर तवे पर भुनते हुए चावल के एक केक में चुभाकर धीरे से ऊपर खींच लिया। अरे वाह वाह, कितना करारा स्वादिष्ट केक है। ऐसा बढ़िया केक तो मैंने पहले कभी नहीं खाया। खाते हुए वह मन ही मन बोला। एक बार फिर उसने बांस की पतली डंडी हल्के हल्के नीचे की, दूसरे केक में चुभाई और धीरे धीरे ऊपर खींच ली। वह उसे भी खा गया। अब तो उसे और भी जोर की भूख लगने लगी। फिर उसने तीसरा केक, चौथा, पांचवा खाकर सभी केकों को खत्म कर डाला। एकाएक भूतनी की नींद टूटी। अरे सब केक कहाँ गए? उसने देखा, अब मेरे चावल के केक किसने खाए, किसने खाए? भूतनी गरजी, अग्नि देवता, अग्नि देवता। ऊपर बैठा तो जो बहुत धीमे से फुसफुसाया, अगर अग्नि देवता ने उन्हें खाया है तब ठीक ही है। भूतनी बड़बड़ाई, खैर अब मैं कम से कम अपने लिए गरम गरम हरी चाय तो बनाकर पी लूं। वो बोली। जैसे चाय का पानी उबलने लगा, भूतनी को फिर से गहरी नींद आ गई। वह जोर जोर से खर्राटे लेने लगी। अब बढ़िया चाय की भीनी भीनी महक पूरे कमरे में फैलकर ऊपर छत तक पहुंची। छत के नीचे बल्लियों के बीच सिकुड़े छिपे बैठे तोजो ने जैसे ही चाय की खुशबू सूंघी, उसके मुंह में पानी आ गया। चावल के केक खाकर मेरा गला भी बिल्कुल सूख गया है। अगर थोड़ी सी चाय पीने को मिल जाती तो कितना अच्छा होता। बहुत बहुत प्यास लगी है, तोजो ने सोचा। गहरी नींद में भूतनी सो रही थी। उसने बांस फूस की छत से एक लंबी पोली बांस की डंडी तोड़ी, उसे धीरे धीरे नीचे किया और चाय के बर्तन में डाल दिया। फिर शू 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 तोजो ने ऊपर से ही चाय की धीमे धीमे सुड़ुक कर चूसना शुरू किया और चूसते चूसते पूरी चाय पी डाली। एकाएक भूतनी जाग उठी।
ऐसा तो वह बर्तन बिल्कुल खाली है, ऐसा तो कभी नहीं होता। ये क्या हो रहा है? किसने मेरी चाय पी? वह चिल्लाई, वायु देवता वायु देवता। ऊपर बैठा बूढ़ा तोजो धीमे से फुसफुसाया, अगर वायु देवता ही ने मेरी चाय पी है तो ठीक ही है। भूतनी बड़बड़ाई, अब ना तो चावल के केक खाने को मिले, न पीने को चाय। दोनों देवता सब खा पी गए थे। खैर कोई बात नहीं, मुझे तो बहुत नींद लगी है। अब मैं कहाँ सोऊं, कहाँ सोऊं, ठंड भी बहुत है, भूतनी बोली। यह सुनकर ऊपर छिपा बैठा तोजो फिर धीमे से फुसफुसाया, केतली में सो, केतली में सो, अग्नि देवता यही कहते हैं। वाह वाह, अब मैं केतली में ही सोऊंगी, भूतनी बोली। वहां खूब गर्म होगा, ठंड भी नहीं लगेगी, अग्नि देवता ठीक ही कहते हैं। ऊँगते ऊँगते भूतनी बड़बड़ाई और चूल्हे पर रखी बहुत बड़ी केतली के अंदर घुसकर आराम से खर्राटे लेने लगी। इस दुष्ट पहाड़ की भूतनी ने मेरी सारी मछलियां गपागप खा ली, मेरी सुंदर प्यारी गाय को खा डाला और मुझे भी हड़प जाना चाहती है। अब मैं भी बदला लूंगा, ऊपर छुपे हुए तोजो ने सोचा। भूतनी को गहरी नींद में सोते देखा, वह धीरे से नीचे उतरा, केतली का ढक्कन ढका, ढक्कन के ऊपर एक बहुत बड़ा भारी पत्थर रख दिया। फिर उसने केतली के नीचे चूल्हे में आग जलाने के लिए छोटी छोटी लकड़ियां तोड़नी शुरू की। केतली के अंदर गहरी नींद में सोती भूतनी ने लकड़ियों की कड़कड़ाहट सुनी। यारे यारे, क्या सवेरा हो गया? क्या चिड़ियां चूं-चूं कर रही हैं? क्या मैं भी उठूं? भूतनी ऊँगते ऊँगते बड़बड़ाई। इधर तोजो ने चुपचाप केतली के नीचे चूल्हे में आग लगा दी। अब जैसे जैसे चूल्हे में आग तेज जलने लगी, वैसे वैसे भूतनी भी बेचैन जलती छटपटाती केतली से बाहर निकलने के लिए पूरी ताकत लगाने लगी। उसने इधर उधर खूब धक्के मारे, मगर केतली में ढकने के ऊपर रखा गया भारी पत्थर टस से मस नहीं हुआ। अग्नि देवता, अग्नि देवता, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, भूतनी जोर जोर से चीखी, गला फाड़ फाड़ कर चिल्लाई, मगर उसे सुनने वाला अब वहां कोई भी नहीं था। बूढ़ा तोजो दूर दूर, बहुत दूर गांव की ओर सिर पर पैर रखकर भाग चुका था। धन्यवाद। अभी आप सुन रहे थे जापानी लोक कथा।